Hello everyone, today I am going to tell you about how to prepare IGNOU assignments. इस वीडियो की हेल्प से मैं आपको बहुत सारी टिप्स के बारे में बताऊंगी जिनकी हेल्प से आप अपना assignment बहुत प्रेजेंटेबल काफ़ी अच्छा बना सकते हैं, जिससे आप 90% तक स्कोर कर सकते हैं। तो ये तो पता होगा आपको कि assignments क्यों ज़रूरी है, assignment क्यों बनाए जाते हैं। तो हमें पता है कि 30% अगर वेटेज है मार्क्स का तो वो है assignment का, और 70% वेटेज है वो है आपके जो फाइनल एग्ज़ाम होते हैं, टर्म एंड एग्जामिनेशंस होते हैं उनका। अगर टर्म एंड एग्जामिनेशन में आप उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए, या अगर आपने परफॉर्म किया भी है फिर भी आपको अच्छे मार्क्स चाहिए, तो उसमें आपके जो assignments है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो अगर आप अपने assignment को प्रेजेंटेबल और काफ़ी अच्छा बनाओगे, सारी जितनी भी टिप्स है सबको फॉलो करोगे, कोई भी मिस्टेक नहीं करोगे, तो डेफिनेटली आप 90% तक स्कोर कर सकते हैं अपने assignments में। तो आगे बात करें, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिनकी हेल्प से आप अपना assignment अच्छा बना सकते हैं। जैसे फर्स्ट है, हमें पता है assignment score can increase your final marks, तो ये बहुत ज़रूरी है। फाइनल मार्क्स में अगर फाइनल पेपर में आपके उतने अच्छे मार्क्स नहीं हैं तो assignment उस टाइम पे आपकी हेल्प करेंगे। एंड सेकंड है stop copying answer if you want to score high. अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो बी ओरिजिनल, आप अपने मार्क्स, अपने ही आंसर, मार्क्स नहीं सॉरी आंसर्स, आप अपने ही आंसर्स लिखेंगे, कहीं से भी कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है। आपने किसी का assignment ले लिया और उसे कॉपी कर दिया तो ये ऐसा आपको नहीं करना है। अगर उन्हें पता चला कि आपने assignment कॉपी किया है तो आपके खिलाफ कोई एक्शन भी लिया जा सकता है। फिर है use white A four size sheet, आप कोई भी कलर शीट ये ऐसा कुछ डिज़ाइन वाले पेज ऐसा कुछ आपको यूज़ नहीं करना है। आप simple white A four size sheet he use करेंगे। आगे मैं वीडियो में आपको एक assignment दिखाऊंगी कि assignment कैसे बनाया जाता है, कैसे पेपर है, तो उस उसमें लगाए जाते हैं, तो उसकी हेल्प से आपको आइडिया हो जाएगा। फोर्थ पॉइंट है use only black and blue pen. आप सिर्फ ब्लैक और ब्लू पेन का ही यूज़ करेंगे, इसके अलावा कोई भी कलर्ड पेन स्केच का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल आप ब्लैक ब्लू पेन ही यूज़ करेंगे। फिर है leave 4 centimetre margin and leave space between your answers. अब इससे दो बेनिफिट्स हैं, एक तो आपका आंसर बहुत नीट एंड क्लीन लगता है, और दूसरा अगर एग्जामिनर चेक करता है, उसको कहीं पे कमेंट्स देने हैं, मार्क्स देने हैं, तो उनके पास इतना स्पेस उन्हें मिल जाता है। तो ये आपको फॉलो करने हैं। सिक्स है डोंट यूज़ प्रिंटेड मटेरियल. आपको सिर्फ अपनी राइटिंग में assignment लिखना है, पूरा राइट पूरा assignment एक ही राइटिंग में होना चाहिए और कोई भी प्रिंटेड मटेरियल आपको वहाँ पे यूज़ नहीं करना है। आपको ये पॉइंट ध्यान में रख के चलना है। कहीं से भी कोई भी प्रिंटेड मटेरियल उठा लिया आपने, अगर आपको कोई डायग्राम भी है तो वो भी आप खुद से बनाएं, कोई भी पेस्ट करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है अपने assignment में। सेवन्थ है डिटेल्स ऑन पेज। जो फर्स्ट पेज होता है सेकंड पेज कौन सा लगाते हैं, थर्ड पेज कौन सा लगाते हैं, कैसे आंसर्स लिखते हैं, क्या क्या डिटेल फिल करनी होती है, ये मैं आगे वीडियो में बताऊंगी। एट्थ है हमारा वर्ड लिमिट। वर्ड लिमिट पे भी आपका कुछ डाउट रहता है, तो ये मार्क्स पे डिपेंड करता है और सब्जेक्ट पे, आपका कौन सा सब्जेक्ट है, कितने मार्क्स का है, तो वहाँ पे वर्ड लिमिट डिपेंड करती है। जैसे आर्ट्स अगर है आपके पास तो ट्वेंटी मार्क्स का है तो उसमें फाइव हंड्रेड वर्ड्स आपके होने चाहिए, ये आपकी वर्ड लिमिट है। नाइन्थ है हमारा mention question number and answer number. आपको definitely question answer number proper mention mention करने पड़ेंगे, चाहे आप ऑनलाइन सबमिट कर रहे हैं या ऑफलाइन सबमिट कर रहे हैं, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। टेंथ है submit the assignment in study centre and collect the receipt. अगर आप इसमें दो केस है, अगर आप ऑनलाइन सबमिट कर रहे हैं तो आपको मेल, आपके टीचर ही आपको ईमेल आईडी देंगे, तो आपको वहाँ पे अपने असाइनमेंट सेंड करने होंगे विद प्रॉपर डिटेल। तो नाम, प्रॉपर सारी चीज़ें आप वहाँ पे लिखेंगे, अपना इनरोलमेंट नंबर, तो आपने वो सेंड किए ऑनलाइन। फिर क्या है, आपके पास मेल आएगा कंफर्मेशन का, तो उसका आपको प्रूफ रखना है। और अगर आप ऑफलाइन सबमिट कर रहे हैं तो आपको हमेशा अपने स्टडी सेंटर पे असाइनमेंट सबमिट करने होंगे और जो रिसिप्ट है उसको कलेक्ट करना होगा फॉर फर्दर प्रूफ के लिए कि आपने अपने असाइनमेंट सबमिट कर दिए। आगे बात करें तो कुछ और एक्स्ट्रा टिप्स की जो आपको किसी और वीडियो में नहीं, कोई नहीं बताएगा, तो मैं ये कुछ एक्स्ट्रा टिप आपको बता देती हूँ। जैसे अटैच क्वेश्चन पेपर, हाँ तो ये कोई नहीं बताएगा, बट I think अगर आप इसे भी यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। जैसे कि आपने अपना असाइनमेंट बनाया है तो आप उसके साथ जो भी क्वेश्चंस आपने किए हैं वो क्वेश्चन पेपर आप अटैच कर दें। क्वेश्चन जो भी आपने किए हैं आप उनको हाईलाइट कर दें ताकि टीचर को बिल्कुल भी दिक्कत ना हो कि आपने कौन सा क्वेश्चन किया है चॉइस में से और ये कैसे करना है। तो मैं अभी वीडियो में इसको भी आपको बता दूंगी एक असाइनमेंट की हेल्प से। फिर है राइट कंक्लूजन एंड रेफरेंसेस। आप डेफिनेटली आप कंक्लूजन लिखें, हर एक क्वेश्चन में आप अपना कंक्लूजन दें। अगर दो पार्ट भी है तो फर्स्ट पार्ट में भी कंक्लूजन दे, दूसरे पार्ट में भी कंक्लूजन दे कि आपने उससे क्या सीखा है, वे फॉरवर्ड आप लिख सकते हैं। और रेफरेंसेस की बात करें तो जहाँ से भी आपने असाइनमेंट लिखा है, क्योंकि बेसिकली पता सबको है कि कोई बुक से, IGNOU की बुक से आप लिखेंगे या गूगल से लिखेंगे, कहीं से भी लिखेंगे, आपने कहीं सोर्सेज से उठाया है बट है वो आपका ओरिजिनल, आपने खुद से लिखा है उसको, तो वहाँ पे आप रेफरेंसेस डालें तो ये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन होता है और इससे आपका असाइनमेंट और भी अच्छा बनेगा। तो ये एक्स्ट्रा टिप्स हुई। इसके बाद चलिए तो एक असाइनमेंट मैं आपको दिखा देती हूँ जिसकी हेल्प से आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि असाइनमेंट कैसे बनाना है।
तो ये हमारे सामने है आपके असाइनमेंट का फ्रंट पेज और क्वेश्चन पेपर। तो जो फ्रंट पेज है उसमें आप देख सकते हैं इस तरीके का आपका फ्रंट पेज होगा। यहाँ पे है study centre code, study centre code आप डालेंगे और जितने भी डिजिट का वो कोड है उतने डिजिट्स आपको यहाँ पे मिलेगी। एंड जैसे प्रोग्राम है हमारा, आप उसमें लिखेंगे प्रॉपर आपका कौन सा प्रोग्राम है। इनरोलमेंट नंबर आप याद रखना वो हमेशा नाइन डिजिट का होता है, तो उसको भी प्रॉपर आप फिल करेंगे। अगर स्पेस कम है तो लास्ट में एक डिजिट आप डालेंगे। उसके बाद आपका नेम आ जाएगा, कोर्स कोड आ जाएगा, कौन कौन से है कोर्स वो आप एक लिख सकते हैं, जितने भी assignment आप बना रहे हैं सभी का लिख सकते हैं। फिर है असाइनमेंट कोड, फिर सेशन, फिर आप अपना प्रॉपर एड्रेस डालेंगे, फिर आप टेलीफोन मोबाइल नंबर डालेंगे, ईमेल आईडी डालेंगे, डेट ऑफ सबमिशन डालेंगे, डेट होगी प्रॉपर, प्रॉपर आपके सिग्नेचर होंगे विद डेट, ये आप याद रखना, प्रॉपर सिग्नेचर विद डेट आप ज़रूर डालेंगे। फिर जो ये वाला पेज है फर्स्ट, इसी के पीछे आप अपना जो IGNOU का आईडी कार्ड है उसको लगा देंगे। इसके जस्ट बाद फिर आता है हमारा क्वेश्चन पेपर। तो ये देखिए, ये है हमारा political science का क्वेश्चन पेपर। तो आपने इसमें से जो मैंने आप अभी बात की, आप अपने assignment में क्वेश्चन पेपर अटैच कर सकते हैं और आपने इसमें से कौन से क्वेश्चन किए हैं उनको आप ऐसे हाईलाइट कर सकते हैं। जैसे सेक्शन वन में आपने फर्स्ट और टू ये क्वेश्चन किए हैं, फिर आते हैं सेक्शन सेकंड में आपने सिक्स और सेवन ये क्वेश्चन किए हैं, चार क्वेश्चन करने होते हैं, और ये फोर्थ आपने यहाँ पे सेक्शन वन में किया है, तो फाइव क्वेश्चन आपने इस तरीके से किए हैं और जो भी ए बी सेक्शन है सबको हाईलाइट किया। उसके बाद आप स्टार्ट करेंगे अपना assignment लिखना। तो इससे क्या है, टीचर को पहले पता चल जाएगा अच्छा ये वाले क्वेश्चंस किए हुए हैं और उन्हें ज़्यादा देखने में दिक्कत नहीं आएगी। अब स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपको assignment कैसे लिखना है। अभी आपने फ्रंट पेज एंड अपना IGNOU का आईडी कार्ड अटैच कर दिया है। उसके जस्ट बाद आ रहा है आपका क्वेश्चन पेपर। ये मैंने अभी आपको दिखाया कि आपने उसको ही हाईलाइट कर देना है जो क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर रहे हैं। उसके बाद स्टार्ट करते हैं। तो आपको अपने हर पेज पे इस तरीके से सिग्नेचर करनी चाहिए। अब ये कंपलसरी है या नहीं ये मुझे नहीं पता, बट आपको सिग्नेचर करनी चाहिए। अगर आप ऑनलाइन सबमिट कर रहे हैं तो तब तो आपको डेफिनेटली ये करने ही चाहिए सिग्नेचर, ताकि आपका हर एक पेज, आपका कोई पेज मिस ना हो, कोई पेज आगे पीछे हो जाए तो पता है कि आप ही के assignment है। Page number, date, sorry page number और आपके सिग्नेचर और जो भी assignment का कोड है वो आप ज़रूर डालें, ये काफ़ी अच्छा होता है। तो इसके बाद स्टार्ट करते हैं। Write short note on following. अब इस तरीके से 250 वर्ड्स आपको लिमिट दे दी, शॉर्ट नोट लिखने को दिया, तो आप इस तरीके से क्वेश्चन भी साथ में डाल दें। जैसे आप कंजर्वेशन की और political theory ये लिखेंगे तो इस तरीके से पहले स्टार्ट करेंगे कंजर्वेशन के बारे में, हेडिंग डालेंगे, फिर शुरू करेंगे कि कंजर्वेशन टर्म कहाँ से आया। बिल्कुल ब्लैक और ब्लू पेन आपको यूज़ करनी है। कंजर्वेशन के बारे में आपने लिखा, आगे जाते हुए इस तरीके से आप डायग्राम बनाएंगे। अब ये पेज सेकंड है हमारा, इस तरीके से उस पर भी सिग्नेचर करेंगे, कोड लिखेंगे और जैसे कंजर्वेशन से रिलेटेड जो भी आपके मन में आ रहा है, जैसे डायग्राम है ये आप बना सकते हैं, तो ये डायग्राम आप ऐसे बनाएं। सिर्फ यही पेन्स आपको यूज़ करनी है। डायग्राम में आप पेंसिल यूज़ कर सकते हैं, बाकी आपको ब्लैक और ब्लू पेन ही यूज़ करनी है। देखिए इस तरीके से फर्स्ट उसके अंदर भी सब हेडिंग आपने डाल दी, फिर सेकंड प्रॉपर हेडिंग और पॉइंट्स आपके क्वेश्चन में होने चाहिए, आंसर में होने चाहिए। तो इस तरीके से आपने और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स एरो करके लिख दिए हैं, जितना भी आप लिख सकते हैं क्वेश्चन के अंदर, तो पूरा आपने लिखा। फिर देखिए यहाँ पे है रेफरेंसेस।
ये आपने चीज़ें लिखी। फिर देखिए रेफरेंसेस कहाँ कहाँ से आपने इस तरीके से बायजूस से, स्टडी कॉम से, ई ज्ञान कोश से, ब्रेनली से, तो जहाँ जहाँ से भी आपने लिखा है वो अपने आंसर में रेफरेंसेस ज़रूर लिखें, ये काफ़ी अच्छा होता है। अभी एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, ये इसी क्वेश्चन में सॉरी बी पार्ट है, अब इसको देख लेते हैं। बी पार्ट को करना है, ग्लोबलाइजेशन के बारे में लिख रहे हैं हम, चेंज इन पॉलिटिकल रोल पूरा प्रॉपर लिखा हमने, यहाँ पे लिखा है। ये सब कुछ लिखने के बाद क्या क्या रोल्स है प्रॉपर, फिर रेफरेंसेस, इस तरीके से रेफरेंसेस आपको मिस नहीं करने हैं। कंक्लूजन भी जहाँ आपको दिखता है कि आपको लिख लेना चाहिए वहाँ पे आप कंक्लूजन भी लिखे। फिर जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, इंडिविजुअलिज्म और एलिनेशन पे आप लिख रहे हैं तो पूरा लिखा आपने, सॉरी ये पूरा लिखा इंडिविजुअल राइट्स पूरे लिख दिए हैं, development of individualist theory, theory पे, और फिर रेफरेंसेस जहाँ से भी आप लिख रहे हैं अलग अलग रेफरेंसेस अपने ज़रूर पॉइंट आउट करें। एलिनेशन के बारे में लिखा है पूरा, एलिनेशन पे लिखे, एलिनेशन टू वेज, ये रेफरेंसेस ये आपको लिखने ही लिखने हैं। एक और क्वेश्चन हम देख लेते हैं ताकि पूरा प्रॉपर आपको आइडिया हो जाए। जैसे फेसिस्ट वर्ल्ड व्यू और जेंडर सेक्स डिस्टिंक्शन के बारे में लिखना है। फेसिस्ट वर्ल्ड व्यू हेडिंग आपने डाली है, कहाँ से आया है वर्ड प्रॉपर उसके बारे में लिखा, कोर आइडियाज़ देखिए इस तरीके से सब हेडिंग्स डाली, उसको लिखा, ये प्रॉपर स्टेटिज्म सब लिखा है, इटिज्म लिखा है, ऑपरेशनल डायनामिक्स जो भी उसके अंदर चीज़ें आती है। फिर आए आप ए पार्ट पे, फिर उसको स्टार्ट किया, सिंगल पार्टी एब्सोल्यूट लीडरशिप ये सब लिखा, और देखिए इस तरीके से आप कंक्लूज़न लिखे। कंक्लूज़न उसमें पूरा कि प्रीवियस जो भी ये चीज़ें देखी अब इससे क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं, सब कुछ आप कंक्लूज़न में लिखे। थोड़ा अपना आइडिया उसके अंदर डालें तो काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर टीचर पूरा क्वेश्चन चेक नहीं कर पा रहे तो वो आपके कंक्लूज़न को पढ़ेंगे और वो इम्प्रेस हो जाएंगे। ऐसा आपको कंक्लूज़न लिखना है। फिर से आप रेफरेंसेस ऐसे लिखेंगे। तो ये हमने टू थ्री क्वेश्चन इस तरह assignment के देखे। इसी तरीके से political science के फोर assignment है हमारे पास। अगर आपको assignment बाय करने हैं तो आप नीचे गए, नीचे दिए हुए नंबर पे, जो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thanks for watching.